महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव के नतीजे आए दो दिन भी नहीं बीते कि Uddhav Thackeray की पार्टी और कांग्रेस में धमाके होने लगे। मुश्किल से सिर्फ 208 वोटों से जीते कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष Nana Patole ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया। Nana Patole पर Rahul Gandhi का जरूरत से ज्यादा भरोसा ही उन्हें ले डूबा। तो दूसरी तरफ Eknath Shinde ने यह कहकर Uddhav Thackeray की नींद उड़ा दी कि शिवसेना यूबीटी के कई विधायक उनके संपर्क में हैं। Sharad Pawar की पार्टी का हाल भी कुछ ऐसा ही है। अजीत पवार के निशाने पर Sharad Pawar के विधायक हैं। यही वजह है कि मुश्किल लड़ाई को मामूली अंतर से जीतने वाले रोहित पवार को अजीत पवार ने बधाई दी तो रोहित ने भी पलटकर उनके पैर छू लिए। इस घटना के अब सियासी मायने निकाले जा रहे हैं, लेकिन Eknath Shinde ने तो Uddhav Thackeray का चैन छीन लिया है। Uddhav Thackeray को बड़े लूजर के तौर पर देखा जा रहा है। 2019 के विधानसभा चुनाव में छप्पन विधायक जीताने वाले Uddhav Thackeray के पाले में इस बार बीसी आए। वहीं एकनाथ शिंदे गुट की शिवसेना के सत्तावन विधायक जीते। ऐसे में पार्टी का नाम और सिंबल पहले ही खो चुके। Uddhav Thackeray को एकनाथ शिंदे गुट ने नई टेंशन दे रखी है। शिंदे गुट के विधायक Bharat Gogawale का कहना है कि Uddhav Thackeray के कई विधायक हमारे संपर्क में हैं और साथ आना चाहते हैं। माना जा रहा है कि एकनाथ शिंदे गुट के इस दावे के बाद Uddhav सेना अलर्ट हो गई है। इस बात से शिवसेना में खलबली मच गई। यही वजह है कि Uddhav Thackeray के आवास मातोश्री पर सभी बीस विधायकों की मीटिंग बुलाई गई। तो इस मीटिंग में विधायकों से कहा गया कि वे लिखकर दें कि पाला नहीं बदलेंगे। इन सभी विधायकों से एफिडेविट लिए गए, जिसमें लिखवाया गया कि वे पार्टी के प्रति वफादार रहेंगे, जिसमें जिस भी नेता को इनका मुखिया चुना जाएगा उसे स्वीकार करेंगे और इसके लिए ठाकरे को अधिकार दिया गया है। वहीं मातोश्री में हुई मीटिंग में इस संबंध में फैसला हो गया और भास्कर जाधव को विधायक दल का नेता चुन लिया गया, यानी जाधव विधानसभा पार्टी की लीडरशिप करेंगे और इसके अलावा Aditya Thackeray को बड़ी जिम्मेदारी देते हुए विधानसभा और विधान परिषद दोनों ही का नेता चुना गया। पहले की तरह ही सुनील प्रभु सदन में पार्टी के चीफ विप होंगे। एकनाथ शिंदे गुट का कहना है कि Uddhav Thackeray ने डर के मारे ये मीटिंग बुलाई है और ऐसा इसलिए क्योंकि उनके कई विधायक हमारे संपर्क में हैं। इसी के चलते उन विधायकों से एफिडेविट लिए गए, वे साथ छोड़कर नहीं जाएंगे। Uddhav Thackeray गुट को करारा झटका लगा और Sanjay Raut ने तो चुनावी नतीजों के बाद ईवीएम पर ही सवाल उठा दिए। उन्होंने कहा कि आखिर एकनाथ शिंदे के सभी विधायक कैसे जीत रहे हैं, मुझे इन नतीजों पर यकीन नहीं और कुछ गड़बड़ी जरूर हुई है। यही नहीं, कांग्रेस का भी कहना है कि रिजल्ट हैरान करने वाला है और हम इसका मंथन करेंगे, इसके बाद ही कोई फैसला हो पाएगा। Bureau report, news of India. Lok Sabha चुनाव का हैंगओवर कहें या फिर Uddhav Thackeray और Sharad Pawar को किनारे लगाकर सीएम पद हथियाने की जिद, महाराष्ट्र में कांग्रेस को करारी शिकस्त मिली और ऐसी शिकस्त जिसकी कल्पना किसी ने न की होगी। इस हार के बाद कांग्रेस को अब अपने नेता बीजेपी के एजेंट नजर आने लगे हैं। हालांकि फजीहत से बचने के लिए Nana Patole ने प्रदेश अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे दिया, लेकिन पद पर रहते हुए उन्होंने कांग्रेस को कई गहरे जख्म दिए, अब जिन्हें भर पाना आसान नहीं होगा।
पार्टी के भीतर एक धड़ा कांग्रेस की इस दुर्गति के लिए प्रदेश अध्यक्ष Nana Patole को जिम्मेदार ठहराता है। उनका कहना है कि पटोले भाजपा द्वारा प्लांट किए गए नेता हैं, जिनके चक्रव्यूह में कांग्रेस वाला कमान फंस गया। Nana Patole ही नहीं, खुद Rahul Gandhi किसी भ्रम में पूरा चुनाव प्रचार करते रहे। उन्हें मुद्दों का पता नहीं था और ना ही कांग्रेस को। कांग्रेस के नेताओं का कहना है कि हमारी प्रचार रणनीति के तहत हम पराजित हुए। राज्य में भ्रष्टाचार, क्राइम, छत्रपति शिवाजी महाराज की मूर्ति का ढहना जैसे कई अहम मुद्दे थे, लेकिन पार्टी संविधान बचाने की रट लगाती रही। दूसरी तरफ महायुति महिलाओं के खाते में पैसे डाल रही थी और इतना ही नहीं, पार्टी लोकसभा चुनाव के बाद ओवर कॉन्फिडेंट थी और वो जमीन पर काम करने के बजाय गठबंधन के भीतर सीट बंटवारे पर माथापच्ची करती रही। दरअसल ये पूरी बात प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष Nana Patole को लेकर हो रही है। Nana Patole 2021 से महाराष्ट्र कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष हैं। उनकी पहचान एक जुझारू नेता की है। ये वही Nana Patole हैं जिन्होंने 2014 में भाजपा के टिकट पर लोकसभा का चुनाव लड़ा और संसद पहुंचे। उन्होंने भंडारा गोंदिया से एनसीपी के दिग्गज नेता प्रफुल्ल पटेल को हराया। 2017 में कथित तौर पर किसानों की बात कर उन्होंने अपनी सांसदी छोड़ दी। उसके कुछ महीने बाद जनवरी 2018 में वे कांग्रेस में शामिल हो गए। हालांकि वो राजनीतिक करियर के शुरुआती दिनों में कांग्रेसी थे। 1999 में पहली बार कांग्रेस के टिकट पर विधायक बने और फिर 2004 में विधायक बने, लेकिन 2008 में उन्होंने कांग्रेस छोड़ दी और भाजपा में शामिल हो गए। वे 2008 से 2018 तक करीब 10 वर्षों तक भाजपा में रहे, फिर कांग्रेस में वापसी की। 2019 में राज्य में महाविकास अघाड़ी की सरकार बनने के बाद वे विधानसभा के स्पीकर बनाए गए, लेकिन Uddhav Thackeray की सरकार के संकट में आने के कुछ महीने पहले उन्होंने स्पीकर पद छोड़ दिया। Nana Patole पर आरोप है कि वो पार्टी के भीतर अपनी दादागिरी चलाते हैं। ऐसे में कांग्रेस ज्वाइन करने के तीन साल के भीतर वे प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष बना दिए गए। उनकी पहुंच सीधे Rahul Gandhi तक हो गई। Nana Patole के उभार के साथ प्रदेश कांग्रेस के कई वरिष्ठ नेता खुद को अलग थलग महसूस करने लगे और यही कारण था कि 2024 के लोकसभा चुनाव से पहले कई बड़े कांग्रेस नेताओं, पूर्व सीएम अशोक चौहान, मिलिंद देवड़ा, Sanjay Nirupam और बाबा सिद्दीकी ने पार्टी छोड़ी। 1990 के दशक तक महाराष्ट्र की राजनीति में एक छत्र राज करने वाली कांग्रेस इस वक्त अपने सबसे बुरे दौर से गुजर रही है। वो मात्र 16 सीटों पर सिमट गई। 1975 के आपातकाल के बाद 1978 में हुए विधानसभा चुनाव में भी राज्य में कांग्रेस को बासठ सीटें मिली थीं। Nana Patole खुद सकोली विधानसभा सीट से महज 208 वोटों से विजयी हुए हैं। इसके अलावा राज्य कांग्रेस के बड़े नेता Bala Saheb Thorat संगमनेर सीट से हार गए। वे इस सीट से 1985 से लगातार जीत रहे थे। इसी तरह पूर्व सीएम Prithviraj Chavan कराद दक्षिण सीट से हार गए। महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव में बुरी हार के बाद एक बार फिर से Rahul Gandhi और कांग्रेस को लेकर इंडी गठबंधन में हंगामा शुरू हो गया। सहयोगी दल अब कांग्रेस और Rahul Gandhi को गठबंधन में नेतृत्व से मुक्त करना चाहने लगे हैं। हेमंत सोरेन हो या फिर टीएमसी, तैयार नहीं है। यही वजह है कि टीएमसी ने कांग्रेस के नेतृत्व पर ही सवाल उठा दिए। तृणमूल कांग्रेस ने बंगाल के सभी छह विधानसभा उपचुनावों में जीत हासिल की और उसके नेता उत्साहित हैं। वहीं महाराष्ट्र में कांग्रेस की हार को लेकर इंडी गठबंधन के नेतृत्व परिवर्तन की मांग उठने लगी है।
क्योंकि महाराष्ट्र में एमवीए तो हारी ही, लेकिन कांग्रेस सिमट कर महज 16 सीटों पर आ गई। टीएमसी के सांसद Kalyan Banerjee ने कहा कि कांग्रेस को अपना अहंकार किनारे रखना चाहिए और Mamta Banerjee को इंडिया ब्लॉक का लीडर घोषित कर दिया जाए। उन्होंने कहा कि गठबंधन को एक मजबूत और निर्णायक नेतृत्व की जरूरत है। टीएमसी सांसद ने दावा किया कि Mamta Banerjee के पास मजबूत नेतृत्व है, साथ ही उनके जमीनी स्तर से जुड़ाव ने उन्हें विपक्षी गठबंधन के लिए सबसे कारगर व्यक्ति बना दिया। रक्तदान शिविर में बोलते हुए Kalyan Banerjee ने कहा कि कांग्रेस और अन्य विपक्षी दलों को हाल के चुनावों में मिली विफलता को स्वीकार करना होगा। अब व्यक्तिगत महत्वाकांक्षाओं पर एकता को प्राथमिकता देने की जरूरत है। उन्हें अपना अहंकार छोड़ देना चाहिए और Mamta Banerjee को इंडिया गुट के नेता के रूप में स्वीकार करना होगा। सांसद Kalyan Banerjee ने मुख्यमंत्री Mamta Banerjee के भाजपा के साथ लड़ने के ट्रैक रिकॉर्ड का जिक्र किया और उन्होंने Mamta Banerjee को सिद्ध नेता बताते हुए कहा कि वो पूरे देश में एक लड़ाकू के रूप में पहचानी जाती हैं। उनका नेतृत्व और जनता से जुड़ने की क्षमता उन्हें आदर्श चेहरा बनाती है, इसलिए एकजुट और व्यावहारिक दृष्टिकोण के बिना विपक्ष के प्रयास लड़खड़ाते रहेंगे। बंगाल कांग्रेस ने टीएमसी सांसद की टिप्पणी पर प्रतिक्रिया देने से इनकार कर दिया। हालांकि बंगाल बीजेपी ने इस पर मजाक उड़ाया है। तंज कसते हुए कहा कि इंडिया ब्लॉक के नेतृत्व में बदलाव करने से उनका चुनावी भाग्य नहीं बदल जाएगा। भाजपा प्रवक्ता समिक भट्टाचार्य ने कहा, चाहे कांग्रेस हो या टीएमसी या कोई अन्य पार्टी, इंडिया ब्लॉक के चुनावी भाग्य का इस पर कोई असर पड़ने वाला नहीं। हमारे देश के लोगों ने इन पार्टियों को खारिज कर दिया। पश्चिम बंगाल में सभी छह विधानसभा सीटों पर हुए उपचुनाव में टीएमसी ने जीत हासिल की। पार्टी की ओर से कहा गया कि विपक्षी दलों भाजपा और मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टी द्वारा मुख्यमंत्री Mamta Banerjee के लिए खिलाफ फैसले लिए गए झूठ कपट मतदाताओं को प्रभावित करने में विफल रहे। टीएमसी के राष्ट्रीय महासचिव अभिषेक बनर्जी ने पार्टी के सभी उम्मीदवारों को अपनी उनकी जीत के लिए बधाई दी। आरजीकर मेडिकल कॉलेज की घटना को लेकर लंबे समय से जारी विरोध प्रदर्शन के बावजूद पश्चिम बंगाल पर तृणमूल कांग्रेस की मजबूत पकड़ दिखाई दी। पार्टी ने मदारीहाट सीट भाजपा से छीन ली। पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री Mamta Banerjee ने कहा कि उपचुनाव के नतीजों से उन्हें लोगों के लिए काम करने में मदद मिलेगी। Arvind Kejriwal ऐसे नेता हैं जो सरासर झूठ बोलते हैं और वो भी प्रेस कॉन्फ्रेंस करके। दिल्ली के बजट में महिलाओं को पंद्रह सौ रुपए महीना देने का प्रावधान किया गया, दो हजार करोड़ का बजट भी तय कर दिया, लेकिन एक धेला भी नहीं दिया। अब इससे आगे बढ़कर उन्होंने बुजुर्ग को पेंशन देने का बड़ा वादा कर दिया। दिल्ली में पहले से बुजुर्गों को पेंशन दी जाती थी, लेकिन Kejriwal की सरकार ने ही उसे बंद कर दिया था। अब चुनाव करीब आने के बाद पांच लाख से अधिक बुजुर्गों को इक्कीस सौ पचास हर महीने देने का वादा किया गया। गजब ये कि इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने ये भी कह डाला कि अब, अब तक दस हजार बुजुर्गों के आवेदन भी आ चुके हैं। सवाल ये कि जब घोषणा की नहीं गई तब बुजुर्गों ने किस बात के लिए आवेदन किया था? मतलब साफ है कि आवेदन वाले मामले में Kejriwal सरासर झूठ बोल रहे हैं। Kejriwal के झूठ बोलने की आदत को लेकर राज्यसभा सांसद Swati Maliwal ने आम आदमी पार्टी की सरकार और खासतौर से Kejriwal पर करारा हमला बोला। वे लगातार दिल्ली के अलग अलग हिस्सों का दौरा कर रही हैं और वहां की जमीनी हकीकत को दर्शाते हुए दिल्ली सरकार और आम आदमी पार्टी के राष्ट्रीय संयोजक Arvind Kejriwal पर सवाल खड़े कर रही हैं। इसी कड़ी में अब उन्होंने बुराड़ी इलाके में खराब सड़कों की गंदगी को लेकर Kejriwal और आतिशी पर निशाना साधा।
उन पर प्रेस कॉन्फ्रेंस कर झूठ बोलने का आरोप लगाया और एक आतिशी को बड़ा चैलेंज भी दे दिया। दरअसल हाल ही में उन्होंने बुराड़ी इलाके का दौरा किया था, जहां जगह-जगह सड़क खराब पड़ी है, सड़कों पर जमा पानी, रुकी नालियों को देख उन्होंने दिल्ली सरकार पर जमकर हमला बोला। उन्होंने कहा कि मैं दिल्ली के मुख्यमंत्री को चैलेंज करती हूं कि वो वहां आएं और लोगों के हालात देखें। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर एक वीडियो शेयर करते हुए कहा कि दिल्ली के बुराड़ी का नर्क से बुरा हाल है। बुराड़ी इलाके के लोगों ने अपने क्षेत्र का हाल देखने के लिए बुलाया था। यहाँ लाखों पूर्वांचली रहते हैं, जरा एक बार यहाँ की हालत देखिए। सड़कें बुरे हाल में हैं, गलियों में बदबूदार पानी भरा है, जगह जगह कूड़े के ढेर लगे हैं, लोगों की जिंदगी बेहद मुश्किल हुई है। उन्होंने आगे कहा, यहाँ किस दिन आओगे? प्रेस कॉन्फ्रेंस करके झूठ बोलते हो कि पूरी दिल्ली को चमका दिया है, ये हाल कब ठीक होगा? ये पहली बार नहीं जब Swati Maliwal इस तरह से दिल्ली के हालातों को लेकर दिल्ली सरकार पर निशाना साध रही हूं। कुछ दिन पहले उन्होंने दिल्ली के सागपुर इलाके के दौरे के बाद वीडियो शेयर करते हुए कहा था कि टूटी फूटी सड़कें, कूड़े के ढेर, नल से काला गंदा पानी आता है, टैंकर वाले पानी बेचते हैं। उन्होंने कहा था कि सागरपुर की जनता जिस बदहाली में जीने को मजबूर है वो बेहद दुखद और शर्मनाक है। जनता के मन में नाराजगी है। आतिशी यहाँ कब आएंगी आप बताएं। हर रोज प्रेस कॉन्फ्रेंस करके ही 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 करने में कुछ नहीं होता, कुछ काम भी कर लिया करो। Bureau report, news of India. अपनी अकड़ और हनक में Uddhav Thackeray ने कंगना रनौत के बंगले पर बुलडोजर चलवा दिया था। इसके बाद कंगना ने कहा था कि आज मेरा घर टूटा है, कल तेरा घमंड टूटेगा, ये वक्त का पहिया है, चलता ही रहता है। और उसके बाद Uddhav Thackeray की पार्टी टूटी, सीएम की कुर्सी छिन गई, चुनाव चिन्ह छिन गया, बचे हुए घमंड को विधानसभा चुनावों में जनता ने तोड़ दिया। विधानसभा चुनाव 2024 Uddhav Thackeray के लिए सबसे बुरा साबित हुआ। चुनाव में सबसे बड़ी लड़ाई Eknath Shinde की शिवसेना और शिवसेना यूबीटी के बीच मानी गई थी। हालांकि इस रेस में Eknath Shinde की शिवसेना ने बाजी मार ली। Uddhav Thackeray की शिवसेना यूबीटी केवल 20 सीटें ही जीत सकी, उनका सारा घमंड टूट गया। ये बात तो अब Uddhav Thackeray तक ने मान ली है। इसी वजह से Uddhav Thackeray ने अपने आवास मातोश्री के बाहर एक नया पोस्टर लगवाया। पोस्टर पर लिखा है, मैं फिर उठूंगा और फिर लड़ूंगा। शिवसेना यूबीटी प्रमुख Uddhav Thackeray के घर मातोश्री के बाहर लगे पोस्टर पर लिखा, लड़ते लड़ते भले ही मैं हारा हूं, लेकिन हारने का मुझे दुख नहीं। ये लड़ाई मेरे महाराष्ट्र के लिए है, इस लड़ाई का कोई अंत नहीं। महाराष्ट्र धर्म की रक्षा के लिए मैं फिर उठूंगा और फिर लड़ूंगा। Uddhav Thackeray को मिली शर्मनाक हार पर कंगना रनौत ने कहा कि मुझे Uddhav Thackeray की ऐसी बुरी हार की उम्मीद थी। हम पहचान सकते हैं कि कौन देवता है और कौन दैत्य। ये इस बात पर निर्भर करता है वे महिलाओं का सम्मान करते हैं या उनके कल्याण के लिए काम करते हैं। कंगना और उस वक्त के महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री ठाकरे की महाविकास अघाड़ी सरकार के बीच 2020 में कड़वाहट भरी झड़प हुई थी।
जब तत्कालीन अविभाजित शिवसेना के नेतृत्व वाली BMC ने उनके बांद्रा स्थित बंगले में कथित अवैध निर्माण को ध्वस्त कर दिया था। मंडी से लोकसभा सदस्य रनौत ने कहा कि उनका भी वही हश्र हुआ जो दैत्य का हुआ था। जो लोग महिलाओं का सम्मान नहीं करते वे कभी नहीं जीत सकते। उन्होंने मेरा घर तोड़ दिया था और मेरे साथ गाली गलौज की। अपने बंगले में तोड़फोड़ की कार्रवाई से पहले रनौत ने यह भी कहा था कि उन्हें मूवी माफिया से ज्यादा मुंबई पुलिस का डर है और महाराष्ट्र की राजधानी की तुलना पाकिस्तान के कब्जे वाले कश्मीर से की थी। महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव में Eknath Shinde के नेतृत्व वाली शिवसेना ने Uddhav Thackeray के नेतृत्व वाली शिवसेना को 36 सीटों पर मात दी। शिवसेना शिंदे गुट ने इक्यासी सीटों पर चुनाव लड़कर सत्तावन सीटें जीती। वहीं Uddhav गुट ने चौदह सीटों पर Eknath Shinde गुट को हराया। शिवसेना यूबीटी पंचानबे उम्मीदवार उतारने के बावजूद केवल 20 सीटें ही जीत पाई। शिंदे के नेतृत्व वाली शिवसेना का मत प्रतिशत बारह दशमलव तीन आठ प्रतिशत रहा। इसकी तुलना में शिवसेना यूबीटी का मत प्रतिशत नौ दशमलव नौ छह रहा। महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव में महायुति की भाजपा को 132, एनसीपी को 41, शिवसेना को सत्तावन सीटों पर जीत दर्ज हुई।